हेलो दोस्तों, मैं हूं ज्योति और आप सभी का स्वागत करती हूं study with jyoti YouTube channel में। आप सबको सामने दिखाई दे रहा है आज हम एग्ज़ाम किसका करने वाले हैं, HTET का लेवल टू का, जो कि HTET 2018 में हुआ था हमारा, उसका सॉल्यूशन देखेंगे। इससे पहले मैं आप सभी को बता देती हूँ कि जिसका भी CTET क्लियर हो गया है तो आप सब अभी अपने डी एड ट्रिपल एस बी की तैयारी जो दो हज़ार बाईस में परमानेंट रिक्वायरमेंट आने वाली है उसके लिए आप तैयारी शुरू करना शुरू कर दिए जिए, क्योंकि फॉर्म फिल हो जाने के बाद हड़बड़ाहट में किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी हम अच्छे से नहीं कर पाते हैं। इसलिए मैं कह रही हूँ कि आप अभी से तैयारी करना शुरू कर दीजिए, ठीक है। तो आप कैसे शुरू करेंगे अपनी तैयारी, तो पहले आप जब तक एग्ज़ाम नहीं होता तो फर्स्ट पेपर की भी तैयारी करते रहिए और सब्जेक्ट की भी। और मैं आपको इसी तैयारी करने में आपकी पूरी पूरी सहायता करूँगी ताकि आप इस, इस एग्ज़ाम को क्लियर कर, कर लें और सिलेक्शन भी ले लें, ठीक है। इसलिए मैं आज से ही जो हरियाणा के जो पुराने पेपर हैं, HTET के हो गए जो, और यूपी के जो पुराने पेपर हैं, जितने भी टीजीटी पीजीटी के हुए हैं और डी ट्रिपल एस बी के पुराने पेपर हैं जो टीजीटी पीजीटी के, वो सभी मैं आपको करवाने वाली हूँ। तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं, मुझसे जुड़ सकते हैं इस तैयारी के लिए, ठीक है। और मॉक टेस्ट के साथ साथ पुराने पेपर्स के साथ साथ हम एक डिटेल वीडियो भी कर, करते रहेंगे डेली के डेली एक टॉपिक लेकर, ठीक है। चाहे वो साहित्य हो या फिर कुछ और हो, तो उसके ऊपर हम एक एक वीडियो आपको देते रहेंगे। तो इस चैनल को से जुड़े रहें और जिसने भी जो भी नया अभी इस चैनल से जुड़ा जुड़ेगा या जुड़ जुड़ चुका है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिए, क्योंकि अगर हम नई वीडियो डाल डालते हैं तो बिना सब्सक्राइब किए आप, आपके पास कोई नोटिफिकेशन नहीं पहुंच पहुंच पाता है। तो आप सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, कर लीजिए, ठीक है। तो अब ज़्यादा बातें न करके हम आज ही इस वीडियो का सुबह आरंभ करते हैं डी डी ट्रिपल एस बी दो हज़ार बाईस की तैयारी के लिए, ठीक है। टीजीटी की तैयारी के लिए हम इसकी शुरू कर देने जा रहे हैं आज से, तो आप सब हमसे जुड़ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज से ही हम अपनी तैयारी। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, पहला क्वेश्चन क्या है, धिक इति अव्ययस्य सम्यक अर्थ क्या अर्थ अस्ति स्यात्। धिक अव्यय का सम्यक अर्थ है बरसना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए ये जो पुराने पेपर होते हैं ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं करने, क्योंकि इनमें से रिलेटेड क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं, इससे रिलेटेड कैसे कैसे क्वेश्चन है संस्कृत में पूछे जा पूछे जाते हैं और इन एज इट इज़ भी उठाए जा सकते हैं। जो भी क्वेश्चन मैं करवा रही हूँ, चाहे किसी भी स्टेट का करवाऊँ, या तो यूपी का या फिर हरियाणा का, ठीक है। तो आप सभी को देखें और समझने का भी प्रयास करें, क्योंकि कोई सभी सोचते हैं कि अदर स्टेट का क्यों करने से हमारा क्या लाभ हो, क्योंकि संस्कृत मैं आपको बता दूं कि संस्कृत जो है सब में एक जैसी होती है, चाहे वो हरियाणा हो या यूपी हो या डी ट्रिपल एस में भी आने वाले क्वेश्चन हो। तो आप सभी इनको ध्यान से देखिए और पूरा वीडियो देखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अनुस्वारस्य यही परसवर्ण है, परसवर्णस्य अस्य सूत्रस्य उदाहरणम् अस्ति। देखिए अनुस्वारस्य यही परसवर्ण है, इस उदाहरण का जो सूत्र है, उदाहरण मतलब इस सूत्र का उदाहरण बताना है तो संकेत है, इसका उदाहरण हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए सारे ऑप्शन नहीं दिख रहे हैं तो मैं छोटा कर देती हूँ। एतेषु घञ प्रत्यान्तेषु शब्देषु कस्मिन् विकल्पे सर्वे शब्दाः शुद्धाः न सन्ति। सर्वे शब्दाः शुद्धाः न सन्ति। तो सभी जो जिसके सभी शब्द जो है शुद्ध नहीं है वो बताना है। वेद है कोप श्याम है, ये जो है सभी शुद्ध, शुद्ध नहीं है, इसमें से ये सारे शुद्ध हैं और ये भी शुद्ध है, ये भी शुद्ध है, ठीक है। तो आंसर ये होगा, कौन सा, बी वाला, दूसरा वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुस्मृति अनुसारं विवाहस्य कति भेदाः सन्ति। मनुस्मृति के विवाह के अनुसार विवाह के कितने भेद हैं? आठ भेद हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। त्यज्य धातोः लंग लकारे उत्तम पुरुष बहुवचने किम रूपम स्यात्। किम रूपम स्यात्? देखिए अतज्याम, लंग लकार में पूछा उत्तम पुरुष बहुवचन में अतज्याम हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं हम। नेक्स्ट है ए, ए, एषु नाटकेषु वीर रस प्रधानम नाटकम अस्ति। वीर रस प्रधान नाटक है वेणी संहार। रत्नावली में श्रृंगार रस है, विक्रमोर्वशीयम में भी श्रृंगार है, मृच्छकटिकम में भी श्रृंगार रस है और वीर रस प्रधान नाटक है वेणी संहार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अशुद्धम पदम चिन्वन्तु। अशुभ अशुद्ध पद है मनोकामना। मनश्चिकित्सा ठीक है, मनुज्य ठीक है, सुदु उपदेश ठीक है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। जायन्ते इत्यस्मिन् पदे कः धातु वर्तते? जायन्ते इत्यस्मिन् पदे धातु है जन धातु, ठीक है। जायन्ते उत्पन्न होना, उत्पन्न होने अर्थ में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। तानि धर्माणि प्रथमानि आसन इति कस्य सूक्तस्य ऋचांशो। देखिए किस सूक्त की ऋचा का अंश है, ये है पुरुष सूक्त का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख देख लेते हैं। मृच्छकटिकस्य काव्य विधा वर्तते। मृच्छकटिक की काव्य विधा है कौन कौन सी है? प्रकरण, ठीक है। चलिए नेक्स्ट के दे, देख लेते हैं। वाक कलह इत्यस्य पदस्य लोक लौकिक विग्रह भविष्यति। लौकिक विग्रह किसे कहा जाता है? सॉरी, लौकिक विग्रह बताना है वाच वाक कलह का, तो वाचा कलह हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अनुप्रास है शब्द साम्यम वैषम्य अपि स्वरस्य यत् इत्यत्र शब्दसाम्यं पदेन किम सूच्यते। देखिए अनुसु अनुप्रास जो है, देखिए अनुप्रास जो अलंकार है उसमें शब्द साम्य वैषम्य पे में अभी जो शब्द साम्य कहा गया है किस पद को सूचित करता है, तो व्यंजनों का साम्य होना चाहिए, ठीक है। स्वरों का चाहे वैषम्य हो लेकिन व्यंजनों का क्या होना चाहिए, व्यंजनों का साम्य होना चाहिए, समानता होनी चाहिए, यानी कि समानता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम। हरीश हरीश प्लस रम्य है इत्यस्य संधिपदम अस्ति, संधिपदम अस्ति हरिरम्य, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है एषु असंगतम, थोड़ा छोटा कर लेते हैं हम, छोटा, अरे आप ठीक है, एक मिनट इसको भी साइड कर लेते हैं। एषु असंगतम विकल्पम चिन्वन्तु, इनमें से असंगत विकल्प चुनना है। तो गुणाः पूजा स्थानम गुणेषु न च लिंगम न च वयः। देखिए असंगत बताना तो ये उत्तर रामचरितम का ही है, सभी ठीक है। तो सर्वत्र आर्जवम शोभते, सभी जगह सरलता सुशोभित होती है। देखिए ये भी इसी का ही है। और नेक्स्ट नेक्स्ट क्या है, प्रद्वेषो बहुमानो वा संकल्पात उपजायते, ये अभिज्ञान शाकुंतलम का नहीं है, ये है किसका, स्वप्न वासवदत्तम का, ठीक है, जो कि भास की रचना है, ठीक है। मही आंश प्रकृत्यामित भाषिण है, ये किसकी रचना है, ये है शिशुपाल वध की वध में से है और माघ की रचना है शिशुपाल वधम, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम, एक मिनट इसको इसी साइड में ले आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है वारु वारी शब्द से तृतीया रूपम अस्ति, तृतीया रूप क्या बनेगा वारी का, तृतीया रूप बनेगा वारी भ्याम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। छिन्न है इत्यस्य पदे प्रयुक्त प्रत्यय अस्ति, छिन्न में जो प्रत्यय प्रयुक्त होगा वो होगा क्त प्रत्यय, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा देख लेते हैं हम। अकथितम च सूत्रस्य उदाहरणम नास्ति, अकथितम च सूत्र का उदाहरण नहीं है बताना, ठीक है, नहीं है। देखिए मत धातु इसमें दिखाई दे रही है, पृच्छ भी दिखाई दे रही है, मश। देखिए सोलह धातु होती है जो सोलह धातुएं गिनाई गई हैं कारकों में, जो कि हमें इस सूत्र के लिए याद रखनी होती हैं। तो ये नहीं होगा इसमें, ठीक है, ये ये इसका नहीं है, तो ये नहीं है पूछा था। तो उद्यान उद्यानम उद्यानम निक्षा वनम अस्ति, ये इसका नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं।
गिरिष्ठा विशेषण है विष्णु का। बिल्कुल आसान क्वेश्चन। नेक्स्ट है, भगवत गीता में से पूछा गया है, नैनम छिन्दन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावकः। पंक्ति इयं किम उद्देश्य उदीरिता। देखिए किम किस उद्देश्य से कही गई है ये? ये आत्मन आत्मानम आत, आत्मा के विषय में कही गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। नेक्स्ट है क्व सूर्य प्रभवो वंशः क्व च अल्प विषयामतिः तितिरिषु दूर दुरस्तरम मोहाद उडुपेन अस्मि सागरम। इत्यत्र लोक को अलंकार है। इसमें कौन सा अलंकार है? इसमें अलंकार है निदर्शना। ये एक प्रसिद्ध है रघुवंशम का, जिसमें कि किस क्या क्या कहा गया है इसमें जो रघुवंशी है उनका बड़ा बताया गया है और जो कालिदास जी की बुद्धि है उसको क्या गया क्या कहा गया, उडुपेन छोटी नाव के समान बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एतेषु कः कवि अग्निमित्रम उपाधि लब्धवान। देखिए अग्निमित्र की उपाधि भास को दी गई है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, महावीर चरितम भवभूतिना विरचिते अस्मिन् नाटके महावीर शब्दस्य किम तात्पर्य। देखिए महावीर शब्द देखने के बाद सबको लगता है कि हनुमान जी के लिए, लेकिन जो महावीर नाटक है भवभूति के द्वारा लिखा हुआ उसमें राम के लिए प्रयुक्त हुआ है ये शब्द। ठीक है, इसको याद रखिए आप लोग। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एध धातु हो सानच प्रत्यय अस्ति किम रूपम भवति। जो एध धातु का सानच में हम बनाएंगे तो एध मानः बनेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं हम। प्रकृते अन्यस्य संशयः प्रतिबोधितः कस्य अलंकारस्य लक्षणम। तो किस अलंकार का उदाहरण है ये? तो ये है संदेह अलंकार का उदाहरण। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं हमारा। कालिदास कम अनुश कम आश्रम किस आश्रम को सर्व उपकारक्षम है आश्रम कथयति। कालिदास ने सबसे अच्छा आश्रम किसको बताया है? तो गृहस्थ आश्रम को बताया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। एषु कत्वा प्रतांत रूपेषु अशुद्ध विकल्पम अस्ति। अशुद्ध विकल्प है कौन सा है? पृष्ठवा गमित्वा उपित्वा, ये इसका अशुद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। उत्तर रामचरिते कति अंकाः सन्ति। उत्तर रामचरित के कितने अंक हैं? कितने अंक हैं? सात हैं इसमें। उत्तर रामचरितम में अंक सबको पता है। तो नेक्स्ट देख लेते हैं।
चुर धातोः लोट लकारस्य उत्तम पुरुष बहुवचने रूपम स्यात्। उत्तम पुरुष बहुवचन बहुवचन का बनेगा चौर्या महई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं, 119 नंबर का। चलिए देखिए, रघुवंशे कः ग्रंथ कवि प्रथम पद्धति नामना कथितः। रघुवंश में किस ग्रंथ को कवि प्रथम पद्धति के नाम से कहा गया है? तो रामायण को कहा गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हम्म, अधोलिखितेषु अधोलिखितेषु कस्मिन् पदे विशेषण सॉरी विशेषण उभय पद कर्मधारय नास्ति। विशेषण उभय पद कर्म नास्ति पूछा है तो नास्ति हो जाएगा कृष्ण सर्प है। ठीक है, ये हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, वैनतेय इत्यस्मिन् पदे प्रत्यय अस्ति। वैनतेय में प्रत्यय में ढक प्रत्यय है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सत्यमेव जयते कस्याम उपनिषदि प्राप्यते। किस उपनिषद में प्राप्त होता है? मुंडको उपनिषद में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, तेन त्यक्तेन भुंजिथः एषा सूक्तिः मूलतः कस्माद् उद्धृता अस्ति। किस कहाँ से उद्धृत है ये? ईशावास्यो उपनिषद से। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कौन सा है देख लेते हैं हम। 124 नंबर का क्वेश्चन है। देखिए सारे ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहे इसमें, एक मिनट में बढ़ाई कर लेते कि दिखने में आपको फिर छोटा लगेगा, ऑप्शन हम बाद में देख लेंगे। अभिमुखे मयि संहरिते ईक्षितं हसितमन्य निमित्त कृतोदयं विनयवारित वृत्तिस्त्या न विवृतो मदनो न च संवृतः कस्य छंदस्य उदाहरणम। देखिए उदाहरण बताना है हमें छंद का, किसका उदाहरण है तो गिन के बता सकते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? द्रुत विलंबित, द्रुत विलंबित छंद है इसमें। केशा केसी इत्यस्मिन् इत्यस्मिन् पदे कः समास है? इत्यस्मिन् पदे केशा केसी में क्या है? बहुव्रीहि समास है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कौन सा है देख लेते हैं। यथो उत्तरम यथोत्तरम मुनीनां प्रमाण्यम कथना अनुसारेण कस्य मुनेः सर्वाधिक प्रामाण्यम स्वीक्रियते। देखिए यथा उत्तरम लिखा हुआ है तो जैसे कि उत्तर उत्तर बाद बाद वाला प्रमाण प्रमाणित होता है, वैसे ही क्या है कि पहले पाणिनि है और पाणिनि जी हैं और फिर कात्यायन है, फिर पतंजलि है। तो बाद वाला प्रमाणित होता है इस कथन के अनुसार सर्वाधिक प्रमाण कौन होगा? पतंजलि जी होंगे। तो इसका आंसर क्या होगा? आंसर होगा पतंजलि है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सौ सत्ताईसवां, अहं नित्यं वेदं पठामि इत्यस्मिन् कर्मवाच्यम् अस्ति। कर्मवाच्यम् अस्ति तो अहम को मया हो जाएगा, नित्यं वेदः पठ्यते हो जाएगा पठामि का, तो ये हो जाएगा राइट आंसर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं इसका। रुदतः पितुः विदेशं गतः अत्र प्रवृत्तं सूत्रम् अस्ति। प्रवृत्तं सूत्रम् अस्ति षष्ठी च अनादरे। ठीक है, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है धातु सूत्र गणों आदि गणों उणादि इत्यस एतेषां का संज्ञा भवति। तो धातु सूत्र गण उणादि के जो संज्ञा होती है वो होती है उपदेश संज्ञा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम चलते हैं। शुद्धम वाक्यम अस्ति, शुद्ध वाक्य बताना है इसमें। ठीक है, शुद्ध वाक्य क्या होगा देख लेते हैं हम। एक मिनट एक मिनट। शुद्ध वाक्य तो यही होगा, रामः कृष्णम अभिक्रुध्यति। चलिए नेक्स्ट चलते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। द्वादशे सप्तमे च स्थाने कस्मिन् छन्दसि यतिः आयाति नाम निर्देशं कुरुत। देखिए द्वादश और सातवें यानी बारह और सात हम जोड़ेंगे तो उन्नीस बनेगा, तो उन्नीस किस में होते हैं, शार्दुल विक्रीडितम में ही हो जाएंगे, तो बिल्कुल आसान है। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं हम। खंडन खंड खाद्यम ग्रंथ के रचयिता श्री हर्ष हैं। ये एक दर्शन दार्शनिक ग्रंथ है इनका, ठीक है, दार्शनिक ग्रंथ है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। प्रत्याहार विधायकम सूत्रम अस्ति। प्रत्याहार विधायकम सूत्र है आदिरंतेन सहेता। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एषु कस्य वर्णस्य आहत्य अष्टादश भेदा न भवन्ति। देखिए वर्ण बिना आहते अष्टादश भेदा किसके नहीं होते हैं, तो एकार के क्या होते हैं बारह, और लरी के भी कितने होते हैं बारह होते हैं, और जो बच गए हमारे अ ई उ री, तो उनके क्या होते हैं अष्टादश भेद होते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। चलिए, कामात् क्रोधो अभिजायते एतद् वाक्यं कस्य सूत्रस्य उदाहरणं भवितुं शक्नोति। तो किस उदाहरण का काम, काम से क्रोध उत्पन्न होता है, तो ये जनिकृतुः प्रकृति ही, यानी प्रकृति है, ये स्वाभाविक है, काम से क्या होता है क्रोध उत्पन्न होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। चेतो नलम कामयते मदीयम नैषधीय चरित महाकाव्यस्य अस्मिन् वाक्ये को अलंकार है। इस वाक्य में अलंकार है श्लेष अलंकार।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम चलते हैं। प्रस्थान त्रयम न गण्यते, प्रस्थान त्रय में नहीं गिना जाता, सामवेद नहीं गिना जाता, श्रीमद् भगवत गीता, ब्रह्मसूत्र, उपनिषद ये तीनों गिने जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। कारक प्रातिपदि पदिकार्थ व्यतिरिक्त स्वस्वामी भाव आदि संबंधेषु का विभक्ति आयाति। देखिए स्वस्वामी भाव संबंध में कौन सी विभक्ति आती है? षष्ठी विभक्ति। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है आज का, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखितेषु वर्णेषु ईषत् ईषत् स्पृष्टा वर्णा चितव्या। ईषत् स्पृष्ट वर्ण है य र ल व। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा देख लेते हैं। संसारे अधुना इत्यत्र संधि सूत्रमस्ति। संसार अधुना इसमें है एंग पदांतात अति सूत्र से संसारे अधुना में संधि हुई है। चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं। जलाम जशो अंते सूत्र उदाहरणम अस्ति, तो इसका है वागीशः, वागीशः। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है पाणिनीय शिक्षायां वर्णानां कति उच्चारण स्थानानि सन्ति। कितने उच्चारण स्थान है हमारे इसमें? इसमें है अष्टौ, आठ उच्चारण स्थान है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। पाणिनीय शिक्षा के अनुसार पूछे तो हम पूछा ना इसमें तो आठ बता दिए हमने, वैसे नाम ना देकर पूछता तो हम क्या बताते, सात बताते। ठीक है, नेक्स्ट हम क्वेश्चन पे चलते हैं। अशुद्धम वाक्यम अस्ति, अशुद्ध वाक्य है यथा बीजे तथा फलम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है एषु सुमेलितम नास्ति, नहीं है। देखिए काव्य अलंकार किसका है? भामह जी का है। किसका है? भामह का। और अलंकार सर्वस्व है रुय्यक का, नाट्यशास्त्र भरतमुनि का है, व्यक्ति विवेक मम्मट का, ये बिल्कुल ठीक है। और अलंकार ये नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एक मिनट सारे ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहे हैं, देख लिए। ये तच्छिव इति एतत् पदम केन सूत्रेण सिद्ध्यते। तच्छिव जो पद है वो किस सूत्र से सिद्ध हो रहा है? ये हो रहा है षष्ठवटी सूत्र से। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, हमारा एक सौ छियालीसवां क्वेश्चन है। ये सभी ऑप्शन दिखने चाहिए आपको। वसंती ही प्रेमिण प्रेमिणी गुणा न वस्तूनि एषा सूक्ति कस्मिन् ग्रंथे आयाति। कि जो प्रेम है वे गुणों में वास करते हैं, किसी वस्तु में नहीं करते। तो ये क्या है? किरातार्जुन में कही गई है ये बात, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। एको रसः करुण एवं निमित्त भेदात।
एक करुण के रस के है मतलब एक ही करुण रस है किसका? उत्तर राम चरित में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। महा सॉरी माहेश्वर माहेश्वर सूत्रेषु अंतिमस्य वर्णस्य का संज्ञा। देखिए क्या संज्ञा होती है अंतिम की, तो इत संज्ञा होती है, सबको पता है। ये सेकंड लास्ट हमारा क्वेश्चन है, तो देख लेते हैं इसको भी हम। शांताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारम। देखिए इसमें क्या क्या बता रखा है, इसने छंद पूछा है कि इसमें छंद किस किस, तो इसको देख लीजिए, गाने गाने से ही हमें पता चल जाएगा मंदाक्रांता इसमें छंद है। इसे काउंट करके भी हम इसको बता सकते हैं कि इसमें कितने छंद काउंट इसमें क्या कितने होते हैं, सत्रह वर्ण होते हैं इसमें। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं हम। नेक्स्ट है हमारा यतश्च निर्धारणम इतस्य सूत्रस्य उदाहरणम न अस्ति। तो इसमें क्या है, इसमें ये कौन सा उदाहरण नहीं है पूछा, तो ये हो जाएगा क्रीडितषु बालकेषु निद्राम कृतवान, खेलते हुए बालक को निद्रा आ गई। तो चलिए नेक्स्ट चलते हैं हम। नेक्स्ट हमारा देखिए ख़त्म ही हो गए, तो डेढ़ सौ क्वेश्चन थे, एक सौ पचास आते हैं स्टेट में, टीजीटी हो या पीजीटी कोई भी एग्जाम हो स्टेट का, तो उसमें डेढ़ सौ ही क्वेश्चन आते हैं टोटल, और साठ आते हैं संस्कृत के। तो ऐसे ही हम स्टेट के सभी जो पेपर हैं उसको सोल्व करेंगे, जबकि आपको डी ट्रिपल एस में भी, भी लाभ देंगे, ठीक है। और जो आपके जो आपके यूपी के जो एग्ज़ाम होते हैं ये भी आपको फ़ायदेमंद रहेंगे, तो उनका भी सॉल्यूशन हम करेंगे। और डी ट्रिपल एस की भी के जो पुराने पेपर हैं वो तो हम करेंगे ही करेंगे। तो आप इस चैनल से ऐसे ही जुड़े रहें और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें, ताकि आ, कोई भी नई वीडियो बनाई जाए तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन तुरंत पहुंच जाए, ठीक है। तो चलिए अभी इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you so much video देखने के लिए आप सभी का।